चित्रकूट नगर्थाना शेत्र में तेज रफ्तार बाइक नेक महिला को मारी टक कर हाथसे में महिला की मौत जैपूर में हीट एंड रन का मामला सामने आया है 90 किलोमीटर की रफ्तार से बाइक दोडा रही युवक ने महिला को कुछल दिया टक कर लगते ही महिला सडक पर गिर गई और बेहोश हो गई SMS हॉस्पिटल में इलाज के दोरान महिला की मौत हो गई मामला चित्रकूट नगर्थाने का है हाथसे का CCTV भी सामने आया है SHO रामकिशन विश्णोई ने बताया कि एक्सिडेंट में गनेश नगर SHO रामकिशन विश्णोई ने बताया कि एक्सिडेंट में गनेश नगर रोड नमर 14 विश्कर्मा निवासी संतोष देवी पतनी किशोर लाल जांगिर की मौत हो गई महिला अपने बीमार भाई को देखकर 10 जून की शाम करीब 6 बजे अपने घर जाने के लिए निकली थी जैन मंदिर के सामने रोड क्रोस करते वक्त बाइक सवार दो लड़के उसे कुचल कर निकल गए गंबीर हालत में संतोष देवी को SMS होस्पिटल में भरती कराया गया 14 जून को इलाज के दौरान संतोष देवी की मौत हो गई ओवर स्पीट बाइक से महिला संतोष देवी को टकर मार कर भाग गए CCTV में कैथ हुआ हाथसा मृतका के बेटे राके जांगी ने पुलिस में रिपोर्ट दर्श कराई हाथसे की जगे लगे CCTV फुटेज को खंगाला गया इसके बाद घटना का वीडियो सामने आया इसमें दिख रहा है कि रोड क्रोस करते समय बाइक सवार दो लड़के काफी स्पीड में आ रहे थे तेज रफतार बाइक को आते देखकर संतोष देवी ने उन्हें हाथ दिखा कर रुकने का इशारा भी किया ओवर स्पीड होने के कारण बाइक निमहीला को कुछल दिया रोड पर गिरकर संतोष देवी बेहोश हो गई एसमेस हॉस्पिटल में इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई बाइक सवार संतोष देवी को 20 फिट तक अपने साथ घसीट कर ले गए रोड पर गिरकर संतोष देवी बेहोश हो गई कुछ सेकिंड खड़े होकर बाइक सवार लड़के देखते रहे लोगों को इखटा होते देखकर विवाँ से भाग निकले पुलिस का मानना है कि एक्सिडेंट के समय बाइक की स्पीड करीब 90 के आसपास थी पुलिस फुटेश के आधार पर बाइक सवारों की तलाश कर रही है